French fries बनाने के लिए हमने लिए हैं चार आलू। इनको अच्छे से धोकर छील लिया है। French fries के लिए हमें थोड़े बड़े साइज़ के आलू की ज़रूरत होती है, क्योंकि उनमें स्टार्च और शुगर थोड़ी कम होती है। इन आलू को हम फ्राइज़ की शेप में काट लेंगे। तो इनको पहले एक लंबा लंबा कट लगाना है। इसके बड़े बड़े स्लाइस करने स्लाइस थोड़े हल्के मोटे होने चाहिए और फिर इसको हम क्यू French fries की शेप में काट लेंगे। हमें इनको थोड़ा हल्का मोटा काटना है, पतला बिल्कुल भी नहीं काटना है। तो हमने यहाँ सारी फ्राइज़ को काट लिया है। ये मैंने थोड़ी हल्की मोटी काटी है, आपको बिल्कुल ऐसे ही काटनी है, नहीं तो ये फ्राई होकर बहुत पतली हो जाएगी। अब हम एक कढ़ाई में पानी गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक। जैसे ही पानी में उबाल आ जाएगा, हम सारे आलू इसमें डाल देंगे और इनको लगभग तीन से चार मिनट के लिए उबलते हुए पानी में रहने देंगे। इसको बस तीन मिनट ही रखना है, तीन से चार मिनट, ताकि इसका स्टार्च निकल जाए और जो बाहर की लेयर है वो हल्की सी पक जाए। तीन मिनट होते ही हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकालने के बाद हमें इसको ठंडे पानी से वॉश करना है और तब तक वॉश करना है जब तक इसका सारा स्टार्च नहीं निकल जाए और ये बिल्कुल ठंडे नहीं हो जाए। तो हमने इसको अच्छे से वॉश कर लिया है और अब इसका सारा पानी सुखा लेंगे हम और अब हम इसको एक प्लेट पे निकाल लेंगे। फ्राइज़ को आपको पाँच मिनट पंखे के नीचे रख के इनको ऊपर का जो पानी है वो सुखाना है। इसके बाद हम इस पर डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और कॉर्नफ्लोर डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे जो सारी फ्राइज़ पे अच्छे से लग जाए। फ्राइज़ बहुत ज़्यादा गीली नहीं होनी चाहिए, नहीं तो हम जब इसको तेल में डालेंगे तो तेल उछलेगा। इसलिए ये हल्का सा जो ऊपर का मॉइस्चर है वो इनको सुखाना है हमें। तो अब हम फ्राइज़ को फ्राई करेंगे। हमने इनको अच्छे से कॉर्नफ्लोर की एक पतली कोटिंग लगा दी है इन पे। ऑयल को बहुत हाई फ्लेम पे हमें गर्म करना है और बिल्कुल जब ऑयल से धुएँ निकलने लग जाए तब हम इसमें सारी फ्राइज़ को डाल देंगे। अभी हमें फ्राइज़ को सिर्फ हाफ़ कुक करना है तो आप पाँच से छः मिनट तक इसको हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे और छः मिनट बाद इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो फ्राइज़ को फ्राई होते हुए लगभग पाँच छः मिनट हो गए हैं, हम इसको हाथों हाथ निकाल लेंगे और गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। आप चाहे तो इनको हाफ़ फ्राई करके लगभग एक महीने तक फ्रीज़र में रख सकते हैं। इसको हम रूम टेम्परेचर आने तक ठंडा करेंगे और उसके बाद एक घंटे के लिए फ्रीज में रखेंगे। ये अभी काफ़ी सॉफ्ट है, लेकिन जब हम इसको दूसरी बार फ्राई करेंगे तब ये बहुत क्रिस्पी हो जाएगी। तो इसको मैंने एक घंटे के लिए फ्रीज़ में रख दिया था। अब हम इसको लास्ट बार फ्राई करेंगे। इस बार हमें ऑयल उतना गर्म नहीं चाहिए, हमें बस मीडियम फ्लेम पे हॉट ऑयल चाहिए। जैसे ही ऑयल थोड़ा मीडियम गर्म हो जाएगा, हम इसमें सारी फ्राइज़ को डाल देंगे।
जो रेस्टोरेंट्स में होते हैं वो हाफ़ फ्राई करके लगभग स्टोर करके रख देते हैं एक दो महीने के लिए और जैसे ही ऑर्डर आता है वो उनको हाथों हाथ फ्राई करके देते हैं। तो घर पे भी हम इसको ऐसे रख सकते हैं, बस आपको इसको फ्रीज़र में रखना है एक पॉलीथिन में पैक करके। तो इसको हमने लगभग छः से सात मिनट तक अच्छे से ऑयल में फ्राई कर लिया है। इस पर एक हल्की सी गोल्डन लेयर आ गई है। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसको फ्राई करना था। अब हम इसको ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। तो हमारे बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची French fries बिल्कुल तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार इस रेसिपी से फ्राइज़ बना के ज़रूर ट्राई करें।